मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। IndiaTV Astro की स्पेशल प्रस्तुति कमल नंदलाल का भविष्यफल। भविष्यफल में बात करेंगे mesh से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को, किसी खास समस्या को आसानी से दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यफल की पंचांग के साथ। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 2 अप्रैल 2024, चैत्र कृष्णाष्टमी पर चंद्रमा धनु राशि और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा टॉर्कोइस यानी कि फिरोजी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा शाम को 3:32 से लेकर शाम को 5:06 तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा दोपहर को 12 बजे से लेकर शाम को 3:20 तक। विशेष क्या है, शीतला अष्टमी है, माता शीतला का विशेष दिन माना जाता है और इस दिन बासोड़ा पर्व मनाया जाएगा। बासोड़ा का मतलब होता है इस दिन विशेष रूप से देवी को बासी भोजन का भोग लगाया जाता है और खुद भी बासी भोजन किया जाता है। और इस साल का आखिरी दिन होता है जिस दिन आप रखा हुआ खाना खा सकते हैं। आजकल तो रेफ्रिजरेटर आ चुके हैं। एक ज़माने में जब रेफ्रिजरेटर फ्रिजेस नहीं थे तब लोग बाहर रखा हुआ खाना नहीं खा पाते थे क्योंकि इस दिन से खाना सड़ना शुरू हो जाता है। तो ये आखिरी दिन है जिस दिन बासी भोजन किया जा सकता है। और ऐसे में हमारा जो विशेष उपाय है वो भी शीतला अष्टमी और बासोड़ा से ही जुड़ा हुआ, उसकी पूरी जानकारी देंगे। लेकिन कमल नंदलाल के भविष्यफल के राशिफल में सबसे पहले बात करेंगे पहली राशि mesh यानी एरीज के साथ। mesh राशि वालों, दफ्तर के कार्यों में सहकर्मी मदद करेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, मन अशांत रहेगा, माता के सेहत को लेकर चिंता रहेगी, खर्चों में बढ़ोतरी होगी। उपाय ये करें कि सिंदूर से मस्तक पर तिलक करें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। आय वृद्धि होगी, मन में नकारात्मक विचार हावी रहेंगे, कामकाज में घरेलू सहयोग मिलेगा, परिवार में खुशहाली रहेगी, संतान से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को लाल कपड़ा दान करें। तीसरी राशि mithoon यानी जेमिनाई की बात करेंगे। आत्मबल में वृद्धि होगी, संतान से सुख में वृद्धि होगी, सोचे हुए सभी काम पूरे होंगे, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, खास योजनाएं सफल रहेंगी। उपाय ये करें कि किसी धार्मिक चित्र पर मिष्ठान का भोग लगाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि Cancer की बात करेंगे। भाषा पर काबू रखें, पारिवारिक समस्याओं से परेशान रहेंगे, आर्थिक लेन देन में पूरी सावधानी बरतें, नए लोगों से मुलाकात होगी, सेहत पर पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि लाल धागा कलाई पर बंधवाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। नए कार्यों की योजना बनाएंगे, मन कुछ अशांत रहेगा, कला और संगीत के प्रति रुझान बढ़ेगा, परिवार का सहयोग मिलेगा, आय वृद्धि के योग हैं। उपाय ये करें कि किसी धर्म स्थल में शहद चढ़ाएं।
छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। मन किसी बात को लेकर परेशान रहेगा, क्रोध पर नियंत्रण रखें। दफ्तर में वाद विवाद के योग हैं। दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। स्वभाव में विनम्रता रखें। उपाय ये करें कि रेवड़ियां जो हैं वो जल प्रवाह करें। सातवीं राशि तुला यानी libra की बात करेंगे। भाषा पर पूरा नियंत्रण रखें। दैनिक आय में कमी आएगी, खर्चों में वृद्धि होगी। पिता से आर्थिक सहयोग मिलेगा। सेहत पर ध्यान दें। सम्मान में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को गुड़ दान करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि Scorpio की बात करेंगे। नए लोगों के संपर्क से लाभ होगा। आर्थिक स्थिति आपकी ठीक रहेगी। मानसिक शांति बनी रहेगी। आत्मविश्वास से भरे रहेंगे। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। उपाय ये करें कि थोड़ा सा जीरा सिर से बाहर कर पानी में बहा दें। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। मानसिक बाधा का सामना करना पड़ेगा। सामाजिक प्रभाव में वृद्धि की संभावना है। करियर में सफलता मिलने के योग हैं। छात्रों की पढ़ाई लिखाई बेहतर रहेगी। सेहत में भी सुधार आएगा। उपाय ये करें कि किसी गरीब बालक को रेवड़ियां दान करें। 10वीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। अपनी सेहत पर पूरा ध्यान बनाए रखें। कार्यों में सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे। नौकरी में प्रमोशन के योग हैं। खर्चों में वृद्धि होगी। बाधा के बावजूद भी सफलता अर्जित कर लेंगे। उपाय यह करेंगे मसूर के दाने पूजा घर में रखें। 11वीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। मन में शांति बनी रहेगी। भाषा और आचरण पर नियंत्रण रखें। परिवार का सहयोग मिलेगा। रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे। खास लोगों से संपर्क होगा। उपाय यह करें कि जेब में लाल रंग का पेन लगाएं। शुभ अंक। 12वीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। अपनी भावनाएं नियंत्रण में रखें। परिवार की समस्याएं परेशान करेंगी। हर अहम फैसला बहुत सोच समझ करके आपको लेना होगा। वाहन सुख में वृद्धि की संभावनाएं हैं। धर्म कर्म में आपकी रुचि भी बढ़ेगी। उपाय ये करें कि तिजोरी पर मौली बांधें। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो अशांति से आपको मुक्ति दिलवाएगा। देखिए शीतला का मतलब क्या होता है? तन में शीतलता, मन में शीतलता और प्रकृति में शीतलता। तो ऐसे में मानसिक अशांति से मुक्ति पाने के लिए महादेवी शीतला का पूजन करें और महादेवी शीतला पर ठंडे शरबत का भोग लगाएं। और ये भोग लगा हुआ जो ठंडा शरबत है इसे गरीब कन्याओं में बांट दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जप करें शीतला के, ओम श्रीम ह्रीम शांति प्रदाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, अशांति से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए। नमस्कार, नमस्कार।